हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप लोग? I hope बहुत अच्छे होंगे। और आज मैं अपना ब्लॉग बहुत ही सुबह सुबह से, मतलब जो मेरी दिन की शुरुआत जहाँ से होती है मैं वहाँ से स्टार्ट की हूँ। अभी सुबह का टाइम हो रहा है, सुबह का बज रहा है साढ़े पाँच और मैं जस्ट अभी सो के ही उठ रही हूँ। तो सबसे पहले मैं धरती माता को प्रणाम कर लेती हूँ, जो कि डेली मैं करती हूँ। तो फिर मैं सोची चलो आज शुरू से ही आप लोगों से रूटीन शेयर करती हूँ। और आज का टॉपिक किसी अलग टॉपिक पर है, तो ब्लॉग में बने रहो, फिर आप लोगों को पता चल जाएगा। तो यहाँ पे मैं जैसे ही सुबह उठी हूँ ना, तो मुझे हाफी सी आ रही है। और सुबह ना सबसे डिफ़िकल्ट लगता है सुबह उठना, मतलब सुबह उठना और सुबह का काम वगैरह में लग जाना, तो फिर नींद चली जाती है, नहीं तो सबसे ज़्यादा मुश्किल लगता है उठना। और फिर यहाँ पे आराध्या भी साथ उठ गई थी, तो मैं उठूंगी ना पता नहीं उसको कैसे आहट सी हो जाती है, तो वो भी साथ उठ जाती है। तो उसको पानी प्यास लग गया था, तो मेरे से पानी ली और फिर पी के फिर पापा के पास सो गई। तो मैं यहाँ पे आ गई। सबसे पहले मैं जो मेन दरवाज़ा होता है ना, तो मैं पहले वहाँ पे पानी डाल देती हूँ। डेली का ये है, तो जो भी सुबह उठते हैं ना तो वो ये काम ज़रूर करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं पानी डाल दी हूँ और फिर उसके बाद मैं पूरे घर में झाड़ू लगाऊंगी। तो अभी सबसे पहले मैं अपना रूम में आ गई हूँ, तो इस रूम से ही हम शुरुआत कर रहे हैं। तो फटाफट से हम पूरे घर में झाड़ू देते हैं। दिन की शुरुआत आप लोगों के साथ हो गया है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कोई भी वीडियो डालूँ तो सबसे पहले हमारे प्यारे प्यारे फैमिली तक पहुँच पहुँचे। और अभी घर में सब सो रहे हैं, बस मैं उठी हूँ और आराध्या भी मेरे साथ उठ गई थी, तो आप लोग देखे ही होंगे। तो अभी ना पहले फटाफट से हम झाड़ू देते हैं। और इस रूम में भी हम झाड़ू दे दिए थे, अभी हम बरामदे पर भी झाड़ू देंगे। तो बहुत सारे सब्सक्राइबर कहते हैं कि दीदी आप उल्टे तरफ से झाड़ू क्यों देते हो, आप इधर से गेट के तरफ लेके जाओ, उधर से मत लेके आओ। तो देखो डियर कि जब है ना मेरी न्यू न्यू जब शादी हुई थी ना, तो क्या है ना कि अंदर के तरफ से ही झाड़ू हम तभी से दे रहे थे, तो फिर मेरी आदत बन गई। और एक बात और, जैसे कि न्यू न्यू जब भी बहू होती है तो उसको मतलब बाहर का अलाउ नहीं होता है, तो वो थोड़ा पुराना हो जाती है फिर ही बाहर अलाउ होता है। तो इसी वजह से मेरा ना अंदर ही मैं झाड़ू वगैरह करती थी, तो मेरी आदत हो गई थी। तो जितना भी कचरा वगैरह रहता था ना, तो मैं आंगन में सारा कचरा उठा लेती थी, तभी से मेरा आदत हो गया। इसलिए मैं इधर से झाड़ू लेके नहीं जाती हूँ फिर, क्योंकि इधर मुझे किचन वगैरह में भी झाड़ू लगाना होता है, पूरा पीछे फिर आंगन है वो सब में भी झाड़ू देना होता है, इसलिए मैं पूरा इधर से ही झाड़ू लेके जाती हूँ और आराम से आंगन में मैं उठा लेती हूँ सारा कचरा। तो इसीलिए मेरी आदत हो गई। और फिर अभी हम सफाई तो कर लिए थे पूरा घर का, अभी हम करेंगे पोछा। तो अभी देख सकते हैं अभी हम दोनों रूम में, इस रूम में भी पोछा लगा, अभी मम्मी लोग सोई हुई है और इस रूम में भी पोछा लग गया है। एक देख लीजिए ये शरारती उठ चुकी है और बदमाशी इस रूम से इस रूम, इस रूम से इस रूम इसका हो रहा है। और पत... और एक सब्सक्राइबर का है हैप्पी वाला बर्थडे, उसका नाम है साक्षी। तो hello Sakshi ji, happy birthday, God bless you, many many returns of day. आपके ज़िंदगी में हर साल ये दिन आए। और आप देख सकते हैं पूरा घर का मेरा क्लीनिंग हो गया था। आप लोग ने बहुत सारा ऐसा है ना कि मेरा जो ब्लॉग वीडियो है ना तो नब्बे परसेंट वो फीमेल ही देखती है मेरी जो वीडियो है। तो उनका काफ़ी ज़्यादा सवाल है मेरे से कि दीदी जब आपका मानसिक धर्म चल रहा होता है या पीरियड्स चल रहा होता है तो आप अपने घर को कैसे मतलब संभालती हो। तभी आप देख रहे हैं सेम टू सेम मेरा ऐसे ही दिन चलता है। ये नहीं कि रेस्ट थोड़ा बहुत बीच में मैं कर लेती हूँ, जैसे बाबू को फीडिंग करा रही हूँ या तो आराध्या को सुला रही हूँ तभी मैं रेस्ट कर लेती हूँ इसी दौरान में, नहीं तो ऐसा ही होता है। इसमें ये नहीं है कि बस मतलब सो जाना, दिन भर आराम करना, तो ऐसा मेरी लाइफ में नहीं है। और फिर उसके बाद देख सकते हैं किचन का सफाई करने के बाद अभी मैं चाय बना के दूंगी। सेम जो आप देख रहे हो सुबह से मतलब जब तक अभी मेरा ब्लॉग ख़त्म नहीं होगा तो सेम मेरा ऐसा ही चलते रहता है। तो अभी मैं चाय बना के लेके आ चुकी हूँ और अभी आप देख सकते हैं कपड़ा मतलब काम वगैरह करते करते मेरा कपड़ा भींग चुका है। तो पोछा वगैरह जब भी मैं दे रही थी तभी, और चाय बना के देने के बाद मैं आ गई हूँ नहा धोआ के रेडी होने के लिए। तो मैं ये बता रही हूँ जब भी मेरा मानसिक धर्म हो चलता है तभी मैं इस तरह से सिंदूर लगाती हूँ। जो सूखा वाला सिंदूर होता है मैं थोड़ा सा पहले ही निकाल लेती हूँ, जो पूजा पाठ वाला होता है वो मैं यूज नहीं करती हूँ, तो मैं अलग से वो पहले ही निकाल लेती हूँ। ये मैंने आप लोगों को बताने के लिए शेयर कर रहा है, फिलहाल ऐसा मेरा अभी टाइम नहीं चल रहा है, तो बस आप लोगों के कहने के अनुसार ही मैं वीडियो बना रही हूँ। मतलब सेम टू आप सेम समझ लो, सेम ऐसे ही मेरा चलता है। लेकिन मैं सूनी मांग नहीं रखती हूँ, मैं मांग भरती हूँ, लेकिन वो सिंदूर मैं अलग से रखती हूँ। जैसे मेरा डेली का नॉर्मल रूटीन होता है वैसे मेरा मानसिक धर्म भी चलता है, तभी भी मेरा ऐसे ही होता है। क्योंकि मैं इकलौती बहू हूँ तो मुझे ही संभालना होगा और मम्मी ज़्यादा टाइम मतलब बीमार ही रहती है, तो मैं संभाल ली हूँ। तो शुरू से मैं ऐसे ही करती हूँ, तो इसीलिए मैं ही करती हूँ। और मैं तो भूखे रख नहीं सकती हूँ अपने बच्चे, हस्बैंड, सासू माँ को, इसीलिए मुझे ये सारा काम करना पड़ता है। तो आप देख सकते हैं अभी सुबह का हम नाश्ता बना रहे हैं और नाश्ता में आज बना रहे हैं हम पास्ता। तो सबका मन हो रहा था पास्ता, सबका नहीं, सिर्फ हस्बैंड जी घर पे नहीं थे, मम्मी और मैं हूँ। तो हस्बैंड जी सुबह में ही चले गए हैं काम से बाहर, तो ये काम से बाहर गए हैं तो मैं सुबह में ही इनको सत्तू घोल कर दे दी थी, तो ये पी के आराम से चले गए हैं। मैं ना अपने और मम्मी के लिए पास्ता ही बना लेती हूँ। तो मम्मी से ही पूछे तो मम्मी बोली क्या मतलब पास्ता ही बना लेने के लिए, तो पास्ता तो मैं बना ली थी। और यहाँ पे हम मैंगो शेक के लिए ना एक आम ले रहे हैं, तो ये आम ना मैं छील लेती हूँ और इसका पल्प जो है ना वो पल्प मैं निकाल लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं आम जब मैं छील ली और इसका सारा पल्प हम निकाल लेंगे। तो इसी से हम मैंगो शेक बना लेंगे, क्योंकि मैंगो शेक करीब करीब हमारे घर में सबको पसंद है, तो मैं ज़रूर बनाती हूँ। और यहाँ पे मैं दूध ले ली हूँ, दूध में हल्का सा मलाई है, बिल्कुल भी ये ठंडा दूध है। और ये जितने भी आम का पल्प मैं निकाल के रखी थी और थोड़ा सा मैं चीनी डाल दी हूँ, क्योंकि ऑलरेडी हमारा जो दूध है वो मीठा ही होता है, आम भी थोड़ा मीठा ही था, इसी वजह से हल्का ही हम चीनी लिए। आ जाइए आप लोग भी, पास्ता और मैंगो शेक मेरा रेडी है एकदम। सुबह का नाश्ता हम लोग यही किए थे। और काफ़ी ज़्यादा जो है ना कि मैंगो शेक आपके सेहत के लिए भी काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होता है। और पास्ता तो इतना हेल्दी नहीं है, लेकिन फिर भी उसमें हम थोड़ा सब्जी वगैरह ऐड किए हैं तो वो थोड़ा हेल्दी ही होता है। कभी कभी, डेली तो नहीं ये सब चीज़, कभी कभी बना लेती हूँ। और फिर ना मैं सुबह में नहाने के टाइम जो कपड़ा मैं धोई थी तो वो सारा कपड़ा मैं नहीं छत पे फैला पाई थी, तो अभी मैं फैला दी हूँ नाश्ता करने के बाद। और फिर यहाँ पे बेडशीट सेट कर रही हूँ। तो आप लोगों का शायद आज कन्फ्यूजन दूर हो जाए। तो मेरा मानसिक धर्म इसी तरह चलते रहता है। तो मैं अकेली हूँ तो सारा काम मुझे खुद ही करना पड़ता है, चाहे मेरा कोई सा भी दिन हो, व्रत वाला दिन हो, चाहे कोई सा भी दिन हो, तो मेरा सेम ऐसे ही चलता है। तो शायद आप लोगों को पता चल गया होगा, उम्मीद है आगे से आप लोग इस बारे में क्वेश्चन नहीं करेंगे। तो चलिए फटाफट से हम बेडशीट भी सेट कर लेते हैं। उस रूम का मैंने सेट कर लिया था, फिर मैं इस रूम का भी सेट कर लेती हूँ। और बेडशीट सेट करने के बाद अभी हम आराध्या को भी सुला देंगे, क्योंकि जब ये सो जाएगी ना तो फिर हम आराम से दोपहर का काम निपटा लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये आराध्या को हम सुला लिए हैं और ये आराम से एकदम गहरी नींद में चली गई है।
और अभी छोटा मोटा काम बचा हुआ है और दोपहर का खाना भी बनाने के लिए हमको रह गया है, तो फटाफट से हम वो सारा काम निपटाएंगे। तो आराध्या सो गई है, हम साइड में तकिया लगा दिए क्योंकि पलटती वलटती है ना तो ये गिर ना जाए इसी वजह से। और फिर यहाँ पे नाश्ता का बर्तन था जो, तो वो सारा बर्तन भी हम धो लिए थे। और फिर ना बर्तन धोने गई थी तभी मैं चावल के लिए पानी भी चढ़ा दी थी, तो पानी मेरा पूरा खौल गया था, तभी हम चावल डाल दिए, चावल हो गया था। उसके बाद मैं यहाँ सब्जी बना रही हूँ, तो सब्जी यहाँ तेल भी कड़क गई थी तो मैं यहाँ पे प्याज डाल दी हूँ। सब्जी मैं बना रही हूँ बैंगन और बड़ी, तो बैंगन बड़ी की सब्जी में थोड़ा प्याज चाहिए और मसाला तो आप लोगों को पता है, फिर भी मैं बता देती हूँ। लहसुन, मिर्ची, जीरा, धनिया, ये सारा चीज़ का पेस्ट बना लिए थे, हल्दी नमक भी साथ ही डाल दिए थे। अब मसाला पक जाएगा, फिर उसके बाद हम बैंगन ऐड कर देंगे और बैंगन थोड़ा सा गल जाएगा, फिर हम इसमें बड़ी ऐड करेंगे। पहले हम थोड़ा बैंगन को पाँच छः मिनट में ही आराम से गल जाएगा, हम इसको ढक के पकाएंगे। तो मसाला के साथ अच्छे से जब ये बैंगन देख सकते हैं कितना अच्छा घुल गया है। अब हम इसमें ना पानी ऐड करेंगे, अपने ग्रेवी के अनुसार हम पानी यहाँ पे लेंगे। और बड़ी में है क्योंकि बड़ी को थोड़ा सींचने में टाइम लगता है, इसीलिए हम थोड़ा ज़्यादा पानी ले रहे हैं। और ये बड़ी है ना तो बाज़ार वाला बड़ी है, जो कलाई का बड़ी आता है वही है, और इसमें घर वाला भी बड़ी था, दोनों था। पहले ही हम फ्राई कर लिए थे और फिर हम बड़ी डाल के एकदम ढक दिए थे, कहीं से भी इसका वाष्प नहीं निकल रहा था, सब्जी बिल्कुल भी रेडी हो गया था। थोड़ा देर के बाद, तुरंत ही नहीं, थोड़ा देर के बाद हम यहाँ पे खाना निकाल दिए हैं। और आज हस्बैंड जी घर पे थे तो फिर मैं निकाल दी। और अकेले अकेले खाती हूँ ना तो फिर मैं दिखाने में मुझे अच्छा नहीं लगता। जब पूरे फैमिली हम लोग बैठ के खाते हैं तो फिर बहुत अच्छा लगता है दिखाने में, शेयर करने में, है क्या नहीं। फिर हस्बैंड जी यहाँ खाना खा के चले गए थे और मम्मी आराध्या को लेके चली गई थी रोड पर घूमने के लिए, मतलब बाहर। तो फिर उसके बाद यहाँ पे मैं दोपहर का जो कितना काम वगैरह होता है वो सारा भी हम निपटा लेते हैं फटाफट से। भी गैस पोछेंगे और उसके बाद जो खाना पीना का बर्तन था वो सारा हम धुलेंगे। बर्तन धोने के बाद पूरा घर में हम झाड़ू दे देंगे। बेडशीट तो मैं पहले ही सेट वगैरह कर ली थी खाना बनाने से पहले। इतना सारा काम होता है, मतलब सेम मेरा ऐसे ही दिन गुजरता है। तो आप लोगों को उम्मीद है कि पता चल गया होगा कि मेरा मानसिक धर्म रहता है या मेरा उपवास वाला दिन रहता है। तो मैं तो आप लोगों से हर चीज़ शेयर करती हूँ, आज आप लोगों के कहने पर यह भी शेयर कर दी। तो चलिए इस ब्लॉग को हम यही एंड करते हैं। बहुत ही जल्द मिलते हैं प्यारा सा ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपने फैमिली के साथ बहुत खुश रहिए, खूब इंजॉय करिए। इसलिए बहुत ही जल्द मिलते हैं प्यारा सा ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए टाटा बाबा, मस्त रहिए, बहुत अच्छे से रहिए अपनी फैमिली के साथ खुश।